नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। Welcome to electronic study YouTube channel. यहाँ पर हम बात करेंगे आज के कुछ महत्वपूर्ण आपके जो समाचार हैं। ऐसे में जूनियर एडेड परीक्षा को लेकर के आपके काफ़ी सवाल थे, तो स्कूल वार नहीं कुल रिक्त पदों पर आरक्षण मिलेगा, ये एक नई खबर जो है वो आज ही आई है। ऐसे में जूनियर एडेड जो आपकी परीक्षा हुई थी 1504 सहायक अध्यापक और 390 प्रधाना अध्यापकों के भर्ती में आरक्षण की कुल रिक्त पदों पर जो है ऐसे में लागू किया जाएगा। यहाँ पर पहली बार चूँकि परीक्षा हो रही है, इसीलिए ऐसे में ये चीज़ें बिल्कुल से नहीं समझ में आ रही थी कि आरक्षण जो है वो कैसे दिया जाएगा, तो यहाँ पर एक निष्कर्ष ऐसे में निकाला गया है। वहीं अगर हम यहाँ पर बात करें आपके शिक्षक भर्ती को लेकर के, तो शिक्षक भर्ती यानी भर्ती निकलवाने के लिए सड़क पर उतरे प्रतियोगी, और यहाँ पर फिर से लगातार प्रदर्शन ऐसे में जारी है कि सत्तानवे हज़ार पदों पर भर्ती जो है वो जारी की जाए। और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कि शिक्षक भर्ती को भाजपा कार्यालय पर हंगामा, एमएलसी अरुण पाठक, आप देख पा रहे होंगे भाजपा दक्षिण कार्यालय में हंगामा करते हुए ये चीज़ें भी जो है वो देखने को मिली हैं। कहना है कि सुप्रीम कोर्ट में आपने इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों का हलफनामा दिया था, फिलहाल के लिए उतने पदों पर तो कम से कम भर्ती आप निकालिए। यहाँ पर बाकी टोटल पद जो है वो सत्तानवे हज़ार पद बताए जा रहे हैं। थोड़ा सा हम यहाँ पर आगे बढ़ेंगे, वही चीज़ है आपका फिर से आप देख पा रहे होंगे रोजगार के लिए सड़क पर उतरे युवा। हम आपको बता दें UPTET परीक्षा बोला गया था पीएनपी की तरफ से डेट तेईस जनवरी बताई गई है। यूपी ट्रिपल एससी की एक परीक्षा उसी दिन पड़ रही है। ऐसे में दो से तीन दिन में शासन से जो है जवाब मांगा गया था, लेकिन हफ्ते भर का समय जो है वो बीत चुका है और UPTET की नई परीक्षा तिथि अभी भी शासन की तरफ से ठंडे बस्ते में पूरी तरीके से है। कोई भी परीक्षा तिथि अभी उनकी तरफ से जो है वो बताई नहीं गई है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर डीएलएड का रिजल्ट पुनर्मूल्यांकन जो है वो आपका ऐसे में हो रहा है। परीक्षा का रिजल्ट आपका जो है ऐसे में कभी भी जारी हो सकता है। कुछ अपडेट मिलते ही आप सभी को उसे हम अवगत ज़रूर करवाएंगे। कोई और सवाल है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन ज़रूर करें।